और मेरे सनातनियों, कैसे हो आप सब? तो आज की वीडियो में बात करने वाले हैं trads के बारे में। अब ये वीडियो मैं अजीत भारती जी का एक इंटरव्यू देख रहा था, उसमें उन्होंने एक ये बात बोली।
क्या होता है ये ये trad होता क्या है यार?
एक्सट्रीम कंजर्वेटिव्स जो हैं हिंदुइज्म के धर्म के रक्षक।
जिस भी शब्द में एक्सट्रीम लग गया ना, वो बाय डिफ़ॉल्ट जो है वो बेकार हो गया। अति सर्वत्र वर्जयेत।
हम्म।
तो जो भी इस तरह के होते हैं यार, दुनिया बदल रही है। देखो ना, एक रिलीजन नहीं बदला है चौदह सौ साल से कितना बवासीर बना हुआ है। तो अपने आप को वो क्यों, क्या ये गधे क्या एक्सपेक्ट करते?
तो ये बात सुन के मुझे लगा कि अगर अजीत भारती जी को थोड़ा भी डाउट है कि भाई trad का मतलब क्या है, तो सोचो जो कॉमन पब्लिक है जो कि इतना ज़्यादा ज्ञान नहीं रखती, जो कि सोशल मीडिया पे सिर्फ एक्टिव है, उसको क्या पता होगा इसके बारे में। और जहाँ तक मैंने सोशल मीडिया में देखा है कि लोग जो trad का शब्द है उसको एज अ कॉमिक वर्ड ही यूज़ करते हैं, किसी का मजाक उड़ाना हो तभी इस वर्ड का प्रयोग होता है। अब देखिए जो trad वर्ड है बहुत ही ज़्यादा स्पेसिफिक नहीं है। आपके जो पास वाले मंदिर का पुजारी है वो भी एक trad है, जब आप घर में अपने ट्रेडिशंस फॉलो करते हैं वो भी एक trad एक्टिविटी ही है। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको समझाऊंगा कि ये trad शब्द क्या है, इसकी उत्पत्ति कैसे हुई और हमारी सोसाइटी में इनका कितना ज़्यादा योगदान है।
और आलसी लोगों के लिए नीचे मैंने टाइम स्टैम्प्स भी दे रखे हैं, अगर आपको कहीं जंप करना है तो वहाँ से कर सकते हैं।
तो सबसे पहले जो trad शब्द है ये बाहर का है। जैसे जैसे मीम कल्चर जो है भारत में फेमस हुआ, वैसे कई सारे शब्द आपने सुने होंगे जो नए शब्द होंगे जो कि मीम के माध्यम से आए होंगे। तो ये trad शब्द भी सबसे पहले मैंने किसी मीम में ही सुना था और उसके बाद मुझे इसका मतलब नहीं पता था क्योंकि मुझे कोई नीड नहीं पड़ी। बट जब मैंने ऑनलाइन देखा कि हिंदू कैसे आपस में ही इन शब्दों के माध्यम से एक दूसरे को गाली की तरह प्रयोग करते हैं, trad, रायता। रायता मैं सोच रहा हूँ अगर आपको इंटरेस्ट होगा तो मैं इस पर भी डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा, आप नीचे कमेंट करके बता देना। तो जैसा कि मैंने बोला कि जो trad है एक शॉर्ट फॉर्म है, इसका जो मेन वर्ड है वो है ट्रेडिशनलिस्ट। जो भी अपने ट्रेडिशन को फॉलो करता है उसको कहा जाता है trad. और ये बाहर से वर्ड आया है, बाहर इसको एक तरह से मजाक उड़ाया जाता था। जो भी अपने ट्रेडिशन फॉलो कर रहा है, थोड़ा भी प्राउड है उसके बारे में, उसको trads कहा जाता था। वैसे ही सेम कल्चर यहाँ पर भी आया, जो भी अपने ट्रेडिशन फॉलो करता है, टीका लगाता है, उसको trad बोला जाता है। बट बाहर का ट्रेडिशन और यहाँ का ट्रेडिशन आपको पता है बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस है। हमारे यहाँ ज़्यादातर जो चीज़ें हैं वो साइंटिफिक है, हमारे नेचर के अकॉर्डिंग है, चाहे आप टीका लगाना, चाहे आप जो भभूति लगाना, चाहे आप किसी भी चीज़ को लो, ज़्यादा चीज़ें नाइन्टी परसेंट जो अभी तक बची हुई है वो सारी साइंटिफिक हैं। और यहीं आ जाता है सबसे बड़ा डिफरेंस कि जो बाहर का ट्रेडिशन शब्द है वो सोच समझ के बोल रहे हैं, उनको पता है कि वो क्या कह रहे हैं, उनके जो ट्रेडिशंस हैं वो आज कोई सेंस नहीं बनाते, बट वो जब फॉलो नहीं करते तब उनको जो उनके बड़े लोग हैं वो कहते हैं कि इसको फॉलो करो, इसको फॉलो करो, बिना किसी कोई रीज़न बताए। इसलिए वहाँ पर trad बोलना उनका थोड़ा भी जो मजाक उड़ाना एक सेंस बनाता है, बट यहाँ पर नहीं बनाता। तो जब आप सिक्स्थ या सेवन्थ क्लास में होंगे तब आपको एक लिटमस पेपर के बारे में साइंस की क्लास में बताया होगा, जहां पर आपको एसिड या बेस चेक करना सिखाया जाता है। अब जो एसिड और बेस टर्म है ये एक बहुत ही ज़्यादा वाइड टर्म है। इसके अंदर एक एसिड ऐसा भी है जो आपको कुछ नहीं बिगाड़ सकता और एक एसिड, एसिड ऐसा भी है जो आपकी हड्डियाँ भी गला दे।
तो ये जो इसके बीच में बहुत ज़्यादा बड़ा डिफरेंस है, ये जो कैलकुलेट किया जाता है ये आपका लिटमस पेपर से। वैसे ही अगर हमको अपने trads के, भारत के trads के बारे में जानना है तो हमको merits और डीमेरिट्स इनके पता होने चाहिए कि सोसाइटी में इनका क्या योगदान है, हम क्यों trads के रिस्पेक्ट करें या फिर डिसरिस्पेक्ट करें। तो पहले हम चलते हैं merits की तरफ। तो जो सबसे पहला मेरिट है वो है एंशिएंट विजडम। अगर आप आज भगवत गीता हिंदी में पढ़ पा रहे हैं ना, तो ये किसी trad के कारण, क्योंकि उसने जो संस्कृत का ज्ञान था उसको ट्रांसलेट किया हिंदी में और वो ही हिंदी में इंग्लिश में हुआ, और आज भगवत गीता कितनी भाषाओं में है ये आप सब लोग जानते हैं। और ऐसे कई सारे रूल्स जो कि शायद हम भूल जाते हैं, बट किसी trad ने, जिसको आज हम अपने आसपास पंडित और पुजारी के रूप में जानते हैं, उन लोगों ने ज्ञान आगे बढ़ाया। जैसे एक सिंपल सा लॉजिक है कि अगर आप मंदिर जा रहे हो तो आपको नहाना कंपलसरी है, ये एक तरह का रूल है। बट आपको क्या ये लगता है कि आपको कोई बांध रहा है कि यार नहीं मैं तो नहा के नहीं जाऊँगा, क्योंकि एक ऐसा रूल है जिसके बारे में आपको साइंटिफिकली पता है कि अगर आप मंदिर जा रहे हो तो आपका माइंड जो है वो चुस्त रहे। और ये आपने शायद बचपन में सुना भी होगा, जहाँ पर एक स्वस्थ मन होता है वहीं पर भगवान वास करते हैं, एक स्वच्छ घर होते हैं वहीं पर भगवान वास करते हैं। तो आपको एक स्टोरी की फॉर्म में या फिर साइंटिफिकली बताया गया कि भाई आपको नहा के क्यों जाना चाहिए। और सेकंड जो इनका मेरिट है, नॉलेज बैंक। देखिए आपने अपने समाज में आसपास देखा होगा, जब भी एक जो मनुष्य है वो हर सुख भोग लेता है, पैसे का और सांसारिक सुख भोग लेता है, उसके बाद उसके मन में बहुत सारे सवाल उत्पन्न होते हैं। सनातन इसीलिए सबसे ज़्यादा अभी जो फेमस हुआ है फॉरेनर्स के बीच में, वो इसीलिए क्योंकि उनके पास पैसा है, उन्होंने सारे सुख भोग रखे हैं, बट अब जो उनको चाहिए वो चाहिए मेंटल पीस, कि अब मर के हम क्या होगा, हमारा अगला मिशन क्या होना चाहिए। इसीलिए जो है सनातन की तरफ सारे लोग अट्रैक्ट हो रहे हैं, जबकि हमारे पास सच्ची में ऐसा कोई मैकेनिज्म नहीं है कि हम लोग इसको वर्ल्ड वाइड प्रमोट कर सकें, ना ही हमारा कोई सोशल मीडिया, ना ही कुछ ऐसा। और इसी वजह से सनातन जो है सबको अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, क्योंकि जो जवाब किसी भी पंथ के पास नहीं है वो सनातन धर्म में पाए जाते हैं। रिजिडिटी सुनने में आपको शायद एक डीमेरिट भी लग सकता है, जिसको हिंदी में आप कट्टरता कह सकते हैं, परंतु सनातन में अगर कोई कट्टर हुआ है तो आप इतिहास खोल के देख लीजिए, उसने कभी भी किसी का अहित नहीं किया है। अगर आज आप हवन करते हैं सुबह सुबह, या फिर कोई आपके घर में पुजारी आता है जो हवन करता है, वो रूल्स इतने हज़ारों साल पुराने हैं जो अभी तक चले आ रहे हैं, वो इसी कट्टरता की वजह से। अगर कोई भी आज शादी से पहले कुंडली देख रहा है, वो भी इस कट्टरता की वजह से ही। सारे रूल्स और रेगुलेशंस चले आ रहे हैं इतने सदियों से, इसी कट्टरता की वजह से। और ऐसे कई सारे merits आपको देखने को मिल जाएंगे। मुझे पता है कि आप लोग डीमेरिट्स का वेट कर रहे होंगे, बट मैं एक पॉज लेके बताना चाहता हूँ कि trads में अगर वो अपने वेदों के अकॉर्डिंग ही चल रहे हैं तो उनमें डीमेरिट्स बहुत ही ज़्यादा कम है। अब लोगों को डीमेरिट्स इसलिए लगते हैं क्योंकि रूल्स किसी को भी नहीं पसंद, सबको पसंद है कि हमको फ्लेक्सिबल होना चाहिए, भाई जो भी आपको कठिन चीज़ आए वहाँ पर आप फ्लेक्सिबल हो जाओ। बट सनातन इसी वजह से सबसे ज़्यादा स्पेशल है क्योंकि वो सारे रूल्स और रेगुलेशंस को अभी तक लेके चल रहा है और उसका एक रीजनिंग है कि भाई वो चीज़ क्यों होती है। अगर आपको वो चीज़ में ज्ञान नहीं है और फिर भी आप उसका सिर्फ अपमान करने के लिए बोल रहे हो तो मुझे नहीं लगता कि आप कोई भी चीज़ सही कर रहे हो। आपको उसका रीज़न जानना है तो थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, उसके बाद ही आपको पता चलेगा कि भाई ये चीज़ क्यों होती है। परंतु जैसे trads में कई सारे merits भी हैं तो कुछ डीमेरिट्स मुझे समय के साथ जो लगते हैं वो मैं आगे बताने जा रहा हूँ। तो जैसे मैंने आपको बताया था कि रिजिडिटी एक मेरिट भी है और एक डीमेरिट्स भी। तो देखिए वेद और जो हमारे जो जितने भी शास्त्र हैं वो काफ़ी पुराने हैं। अगर आप ऋग्वेद की बात करें तो उसको आज के जो लिबरल समाज है वो भी मानते हैं कि एटलीस्ट दस हज़ार साल पहले पुराना तो है। बट क्या जो दस हज़ार साल पहले मानव थे जो कि स्पिरिचुअली हमसे ज़्यादा अच्छे थे, वो ज़्यादा मेहनती थे, उनको पता था कि भाई धर्म क्या है। और आज का जो समाज है जहाँ पर धर्म का काफ़ी हद तक नाश हो रहा है, लोग जो है आलसी हो गए हैं, उनको नहीं पता कि भाई वो चीज़ जो कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं। वहाँ पर क्या सेम जो हमारे रूल्स और रेगुलेशन अप्लाई हो सकते हैं, क्या सेम लेवल पर लोग काम कर सकते हैं? मुझे लगता है कि नहीं कर सकते। और इसीलिए मुझे लगता है कि हमको यहाँ पर थोड़ा ट्रिकी होना पड़ेगा। मैं ये नहीं कह रहा कि अपने अंदर परमानेंट चेंजेस लाओ, हम ऐसा कर सकते हैं कि जब कोई नया बंदा आ रहा है जो कि उतना ज़्यादा एक्टिव नहीं है, अगर उसको सिर्फ भगवत गीता ही पढ़नी है तो हम थोड़ी बहुत लीनियंट हो सकते हैं उसके लिए, बहुत ऐसे रूल्स बना सकते हैं जहाँ पर वो थोड़ा ईजी प्रोसेस के साथ उसको ज्ञान प्राप्त हो सके। परंतु हाँ, trads ऐसे हैं जो कि इस पे भी आपत्ति उठाते हैं कि नहीं, जो चीज़ चलती आ रही है वो वैसे ही चलनी चाहिए, जो मैं बिल्कुल सही मानता हूँ कि हाँ। बट जो सनातन है आज वो उसमें संख्या में बहुत ज़्यादा कमी आई है, लोग हर तरफ से हम पे आक्रमण कर रहे हैं और अभी हमको जो चाहिए वो सबसे ज़्यादा यूनिटी ही चाहिए। जितना ज़्यादा हमारा ग्रुप बड़ा होगा, जितना ज़्यादा लोग उसमें ज्ञानी होंगे, उतना ज़्यादा हमारा चांस है कि हम और ज़्यादा आगे बढ़ सके और ज़्यादा फैल सकें। और जो सेकंड डीमेरिट्स मुझे लगता है कि जो trads है उनकी कोई सेंट्रल अथॉरिटी नहीं है। कुछ लोग शंकराचार्य जी को मानते हैं, कुछ लोग किसी और गुरु को मानते हैं, तो उनके बीच में काफ़ी ज़्यादा मतभेद रहते हैं जिसका फ़ायदा कोई भी उठा सकता है एज अ लूप होल। तो हमको कोई ना कोई सेंट्रल अथॉरिटी चाहिए होगी जहाँ पर सारे संप्रदाय सनातन के अंदर, चाहे शाक्त हो, चाहे शैव हो, चाहे वैष्णव हो, वो एक पॉइंट पे एग्री रहे, हाँ भाई ये चीज़ हम लोग मानते हैं। बट ऐसा नहीं है, किसी के लिए कोई पॉइंट सही है, किसी के लिए कोई पॉइंट गलत है। और यही सनातन की सुंदरता है कि यहाँ पर किसी को भी बुरा भला नहीं बोला जाता। परंतु अगर आज भी हम लोग ऐसे ही अनयूनाइटेड रहे, एक ही चीज़ पे हमारे दो दो ओपिनियन है, तो बहुत ही ज़्यादा डिसएडवांटेज है हमारे लिए। हमारे यूथ में उससे डिफरेंस क्रिएट होते हैं, क्योंकि अगर एक बच्चे को शिव जी पसंद है, एक को श्री कृष्ण जी पसंद है, तो वो आपस में ही बोलते हैं अरे मेरे भगवान बड़े, अरे मेरे भगवान बड़े, सिर्फ ईगो के चक्कर में ही। तो हमको कोई ना कोई सेंट्रल अथॉरिटी बनानी पड़ेगी जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ताकि अगर फ्यूचर में कोई दुर्घटना हुई तो सारे लोग एक साथ आएंगे। जब फॉर एग्जाम्पल अभी जब बांग्लादेश में इस्कॉन के टेम्पल्स पे हमला हुआ था, तब मैंने सोचा था कि यार इस मौके पे तो जो आर्य समाज है, चाहे बजरंग दल, सारे वीएचपी, सारे एक साथ आके आवाज़ उठाएंगे, बट ऐसा नहीं हुआ। ज़्यादातर जो इस्कॉन वाले थे उन्होंने ही किसी ना किसी तरह इस पे जंतर मंतर पर या फिर कहीं और जाके प्रोटेस्ट करे, बट वहाँ पर कहीं पर भी कोई और ऑर्गेनाइजेशन सामने नहीं है जिसके बारे में शायद मेरे से ही कहीं छूट गया हो, बट जहाँ तक मैंने देखा कोई भी सामने नहीं आया। अब जैसे कि अगर आप वक्फ बोर्ड को देखें जो कि इस्लाम को कई चीज़ों में कंट्रोल करता है, उनके पास एक सेंट्रल अथॉरिटी है जहाँ पर बहुत ही ज़्यादा पैसा है, बहुत ही ज़्यादा रिसोर्स है, उनको कहीं भी इंपॉर्टेंट काम होता है तो वहाँ पर उनकी भीड़ पहुँचती है, उनका पैसा पहुँचता है। तो सोचिए अगर हम लोग भी अब एक सेंट्रल अथॉरिटी बनाएंगे तो वो हमारे फ्यूचर के हर काम के लिए उपयोगी ही होगा। तो ये सब पॉइंट्स मुझे लगते हैं कि आपको पता होने चाहिए जब आप किसी trad का नाम लो। और एक trad कौन है जो कि जो कि टाइम के साथ अपने फ्यूचर में जो उसकी प्रॉब्लम्स आ रही है उनको स्मार्टली टैकल करता है या फिर वो रिजिड है अपने उसके लिए। देखिए दोनों मेरे ख्याल से सही है, आप लोग रूल्स फॉलो कर रहे हो, वो रूल्स जो है आज के ह्यूमन क्या अप्लाई कर सकते हैं वो आपको देखना पड़ेगा और उसके बारे में आपको थोड़ा सोचना पड़ेगा। धन्यवाद।